नमस्कार, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। छत्तीसगढ़ टेट एग्जाम 2022 कल कंप्लीट हुआ है और पेपर वन का हिंदी का answer key हम इस वीडियो में लेकर आए हैं, जिसमें आप सभी को answer key के साथ साथ उसका सॉल्यूशन भी बताएंगे, क्यों कारण है कि वो आंसर आपका आ रहा है। नीचे ग्रुप का यहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप वहाँ से इन सभी ग्रुप में जुड़कर डायरेक्टली आप वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। आप सभी को जानकारी वैसे पहले से है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो आंसर नंबर फर्स्ट का सेट ए, मतलब यहाँ पर हिंदी का मैं पेपर फर्स्ट की बात कर रहा हूँ, सेट ए की। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि आपका क्वेश्चन आगे पीछे हो सकता है, सेट अगर अलग है तो, लेकिन आंसर आपका सबका सेम आएगा। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर दिया था, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य है। तो दिया हुआ है श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं, तो अनेकों में अनेक शब्द जो है खुद आपने आप में जो है बहुवचन है, इसलिए अनेकों नहीं आता, अनेक आता है। दूसरा, मैं गाने की कसरत कर रहा हूँ, तो ये कसरत गलत हो गया, एक्सरसाइज नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद दूसरा पॉइंट नेक्स्ट देखता है कि इस समय आपकी आयु चालीस वर्ष की है और साहित्य और जीवन का अभिन्न संबंध है बोला है, तो अभिन्न संबंध नहीं होता, घनिष्ठ संबंध होगा। तो यहाँ पर फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, आपकी आयु चालीस वर्ष की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है? तो कंप्यूटर, बाल साहित्य, समाचार पत्र और टेलीविजन। तो इसमें फाइनल आंसर होने वाला है आपका बाल साहित्य होगा, ठीक है, क्योंकि बच्चा जो होता है बच्चों से संबंधित चीज़ों को सबसे पहला प्राथमिक स्तर पर सीखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देता है, उपसर्ग युक्त शब्द है, तो उपसर्ग में भिक्षुक, परिधि, मृगया या फिर इच्छा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं संधि विच्छेद कर दिया हुआ है, तो आपको समझ में आ गया शुरू में लगने वाला जो होता है वो उपसर्ग होता है, तो परिधंधि, परिधि इसका फाइनल आंसर होगा। कौन सा प्रश्न कक्षा में बहुभाषिकता को, मतलब बहुत सारे भाषा में उसको परिभाषित करता है। तुम्हारी बड़ी बहन का क्या नाम है, तो एक ही आंसर आ जाएगा। अच्छी लगने वाली महक को क्या कहते हैं, अच्छा ये भी आपका सुगंध आ जाएगा। तुम्हारे घर में तुमने क्या खाया, ये भी जो है सरल रूप में आ जाएगा। लेकिन लास्ट में देखिए बोला है कि माँ को अपनी अपनी भाषा में क्या कहा जाता है, ये पूछा गया। अपनी अपनी भाषा में क्या कहते हैं, कोई बोलेगा माँ, कोई बोलेगा अम्मा, कोई बोलेगा माता, ऐसा आएगा। तो यहाँ पर बहुभाषिकता को कौन दर्शाता है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर कि सामान्यतः बालक ध्वनि को सुनकर प्रतिक्रिया देना प्रारंभ कर देता है, तो इसका आंसर आएगा छः से सात माह में, छः से सात महीने में छोटे बच्चे को देखिएगा वो जो है रिएक्ट करना स्टार्ट कर देता है। ध्वनियों के मेल से बने सार्थक वर्ण समुदाय को क्या कहते हैं, वर्ण समुदाय बोला है। अगर ध्वनियों के मेल से बना वर्ण बोलता तो अक्षर आता, जैसे क ख ग, ये सब वर्ण है, ये बना। लेकिन इसको जोड़ दिया जाए तो ये बोला था सार्थक, सार्थक मतलब जिसका मीनिंग हो। तो यहाँ पर जैसे लिख दिया कबूतर, ठीक है, तो ये सार्थक अर्थ दे रहा है और ये एक एक वर्ण जुड़ा है, मतलब ये वर्ण समुदाय है, तो इसका फाइनल आंसर क्या आएगा? शब्द आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न स्वरों में ह्रस्व स्वर है, तो अ आ उ ए, तो इसमें ए की मात्रा लगा है, बड़ू की मात्रा है, बड़ा आ है, तो ये वाला, तो इसका फाइनल आंसर आएगा कौन सा? छोटा ये आएगा, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में तत्सम शब्द है वत्स, खेत, पिता और राय, ये तो विदेशी शब्द हो गया आपका, पिता आपका, मतलब तत्सम शब्द होता क्या है, जो कि संस्कृत में आता है, और संस्कृत में कौन सा शब्द आता है? वत्स शब्द आता है, ठीक है, वत्स पुत्र को बोला जाता है, आपने देखा होगा साधु संत महात्मा को हे वत्स ऐसा बोला जाता है। तो फिर ये जो है देखिएगा, निम्नलिखित में से किस वाक्य में सही पद क्रम है? लड़का पुस्तक पढ़ता है, पुस्तक लड़का पढ़ता है, लड़का पढ़ता है, पुस्तक पढ़ता, लड़का पुस्तक है। सही पदक्रम लड़का पुस्तक पढ़ता है, सभी लोग इसको सही लगाए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में संदेहवाचक वाक्य, तुम खाओ आज्ञा दे रहा है, क्या तुम खा रहे हो प्रश्न पूछ रहा है, उसने खा लिया होगा, मतलब होगा शब्द आ रहा है या शायद शब्द आ रहा है तो संदेहवाचक हो गया। यदि तुम खाओ तो मैं भी खाऊं, जब एक चीज जो है दूसरे, मतलब आधा वाक्य दूसरे वाक्य पर डिपेंडेंट होता है तो हेतु हेतु मद आता है, तो इसका फाइनल आंसर हो जाने वाला है ऑप्शन नंबर सी। अनुस्वार युक्त शब्द है कार्य, अग्र, अंगूर और गांव। अनुस्वार किसे कहते हैं? अम को और आहा को कहते हैं, पंचमा अक्षर को। तो अम और आहा, तो अम यहाँ पर लगा हुआ, आहा तो किसी में नहीं लगा है, तो इसका फाइनल आंसर आएगा अंगूर। बहुत सारे यूट्यूबर अग्र बोल रहे थे जो कि गलत है, अंगूर आएगा, ठीक है। निम्न में से बहुव्रीहि समास युक्त शब्द नहीं है बोला है, तो चतुरानंद, ठीक है, चा, चार आनंद का समूह, चौलड़ी चार लड़ों का समूह, फूलमाला, सटरस और सतखंडा सात खंडों का समूह, तो ये सभी जो है वो बहुव्रीहि समास है तीनों। लेकिन सटरस बोला है, साठ मतलब छह रसों का समूह, ऐसे तो नहीं होगा, ठीक है, छह रसों का समूह, तो ये बहुव्रीहि युक्त समास जो है ये नहीं है, ऑप्शन नंबर सी, ये द्विगु समास में जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण। बुढ़ापा भाववाचक है, लोहा द्रव्यवाचक है, पहाड़ क्या कौन सा पहाड़ है बताया नहीं है, मतलब जाति को प्रदर्शित कर रहा है, दल समूहवाचक है, तो इसका फाइनल आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी। उतर गई लोई तो क्या करेगा कोई, लोकोक्ति का अर्थ आपको बताना है। असम्मान नष्ट हो जाने के बाद किसकी चिंता, ये फाइनल आंसर आएगा। जाहिर सी बात है अगर उतर गई है लोई तो क्या करेगा कोई, एक बार सम्मान खत्म मतलब खत्म। यहाँ पर नेक्स्ट देखिए हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम, तो सबसे प्राचीन भाषा कौन सी थी? संस्कृत थी। ऑप्शन एक ही में जो है सबसे पहले में दिया था, बाकी सब में नहीं दिया है, इसका मतलब सीधा सीधा इसको टिक कर लेना था। तो संस्कृत सबसे पहले आया, फिर पाली आया, फिर प्राकृत आया, फिर अपभ्रंश आया, फिर अवहट्ट आया, फिर हिंदी आया। निश्चयवाचक सर्वनाम रोटी मत खाओ, निगेटिव आ गया, तुम क्या खा रहे हो, प्रश्नवाचक आ गया, वह जो ना करे सो थोड़ा, जो सो आ गया, संबंध आ गया, उसने कुछ नहीं खाया, कुछ नहीं खाया मतलब कंफर्म है वो कि वो उसने नहीं खाया है, तो ये आएगा ऑप्शन नंबर डी इसका फाइनल आंसर।
निशाचर का अनेकार्थी शब्द जो रात को जो है विचरण करते हैं उसे कहते हैं निशाचर, जैसे राक्षस, है ना। तो रजनी तो रात को बोलते हैं, नहीं आएगा, सेवार भी नहीं आएगा, मेढक भी नहीं आएगा, तो आंसर क्या आएगा? उल्लू आएगा। उसके बाद जो कम बोलता हो, कम मतलब अल्प, अल्प का अर्थ होता है कम, तो ये आएगा आंसर अल्पभाषी। नेक्स्ट देख लेते हैं चिरंतन, मतलब जिसका अंत ना हो वो चिरंतन, तो यहाँ पर जिसका अंत हो जाए वो नश्वर, तो इसका फाइनल आंसर आएगा नश्वर। इसके बाद इनमें से कौन सी भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी तरीका है? आकलन में सबसे कम प्रभावी तरीका जो होगा घटना वर्णन, सबसे ज़्यादा प्रभावी तरीका होता है श्रुति लेख, ठीक है, तो घटना वर्णन इसका आंसर आएगा। बेफिक्री के लिए कौन सा मुहावरा आएगा? तो बेफिक्र होकर आराम से सो रहा है व्यक्ति, तो वही है घोड़े बेचकर सोना। तो नेक्स्ट देखते हैं द्विगु समास पूछा है, इसमें बड़ा कंफ्यूजन हुआ है, मेरा भी आंसर यहाँ पर गलत हुआ है। देखो पंचवटी, पांच वटों का समाहार, ठीक है। पसेरी माने पांच शेर का समूह, ये शेर मतलब गुफा आ जाता है, गुफा, ठीक है। और उसके बाद त्रिभुवन, तीन भवन का समूह, या फिर चत, अब चतुर्भुज तो चार भुजाओं का समूह या समाहार बोलेंगे। तो आपका यहाँ पर ये चतुर्भुज जो हो रहा है बहुव्रीहि और द्विगु दोनों हो रहा है, क्योंकि द्विगु में भी आता है और बहुव्रीहि में भी आता है, क्योंकि द्विगु कैसे हो गया चतुर के नाम से, और ये बहुव्रीहि इसलिए हुआ क्योंकि भगवान श्री गणेश आ रहे हैं। लेकिन पंचवटी जो है एकदम द्विगु है, पसेरी एकदम द्विगु है, त्रिभुवन एकदम द्विगु है, सॉरी हाँ द्विगु है, लेकिन ये बहुव्रीहि में भी आता है, कौन सा? चतुर्भुज, इसीलिए इसका आंसर यहाँ पर डी लिया जा रहा है। लेकिन अब व्यापम क्या लेगा होगा इसका कंफर्म नहीं कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आएगा चतुर्भुज फिलहाल, ठीक है। द्विगु समास नहीं है पूछा है, ये वाला क्वेश्चन हो गया आपका। किस खेत की मूली, किस खेत की मूली का मुहावरे का प्रयोग निम्न में से कौन से अर्थ में किया जाता है? स्वादिष्ट, अधिकारहीन, लंबी वस्तु या फिर सब्जी। तो इसका फाइनल आंसर क्या आएगा? अधिकारहीन आएगा, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट देखते हैं भाषा सीखने का प्रथम चरण, बोलना, लिखना, पढ़ना और सुनना। तो सबसे पहला होता है सुनना, क्योंकि सुनोगे तभी तो बोलोगे, तब तो पढ़ोगे, फिर तभी तो लिखोगे, तो इसका ये क्रम है सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। तो इसका फाइनल आंसर आएगा सुनना। इसके बाद हिंदी व्याकरण में कितने प्रकार के लिंग होते हैं? तो दो ही प्रकार के होते हैं, एक पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। संस्कृत में तीन होता है, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और उभयलिंग या फिर नपुंसकलिंग, ठीक है। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, तो जाहिर सी बात है राजा और गंगू, राजा उच्च स्तर का और गंगू निचले स्तर का, मतलब उच्च और साधारण की तुलना इसका फाइनल आंसर है। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के शब्दों के साथ उनका संज्ञा या सर्वनाम का संबंध सूचित हो उसे क्या कहते हैं? तो आपने पढ़ा होगा संबंध कारक, ऐसे सब पढ़ा है कि नहीं? तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? कारक आएगा, ठीक है। कारक जो होता है, जैसे कि ये देखो संज्ञा सर्वनाम लिखा है, के शब्द से जुड़ा, ठीक है, इसके बाद से से जुड़ा, के से जुड़ा, के से जुड़ा, ठीक है, ये सब जुड़ रहा है, यही तो कारक है, ठीक है। क्रिया क्रिया तो नहीं जुड़ जाएगा, खेलता, पढ़ना, लिखना ऐसा लिखेगा क्या? नहीं, क्रिया विशेषण भी नहीं आएगा। तो इसका आंसर कारक आएगा। भाषा का विकास का सबसे पहले आएगा ऑप्शन नंबर ए, सही आंसर है। आंगिक, वाचिक, लिखित, यांत्रिक। आंगिक मतलब इशारों से बताना, फिर उसको मुंह से बताना, फिर उसको लिख के बताना, फिर यांत्रिक यानी जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ और रिकॉर्ड हो रहा है, वही है यांत्रिक। इसके बाद कक्षा पहली में पढ़ने वाली गरिमा अक्सर अड़ वाले शब्दों को गलत तरीके से बोलती है, तो आप क्या करेंगे? आप एक टीचर है तो बिल्कुल इसको समझ पाएंगे, बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। ऑप्शन ए गलत हो जाएगा, सीडी सुनने के लिए थोड़ा ना बोलेंगे, शब्दों की सूची दे देंगे तो पढ़ना कैसे सीखेगा, आगे उसको पीछे पीछे दोहराने के लिए बोलोगे, या फिर स्वयं अड़ा शब्द वाले शब्दों को सहज भाव से उसके समक्ष प्रस्तुत करके धैर्यपूर्वक बोलने का अभ्यास कराएंगे। तो इसका फाइनल आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये था आपका। अच्छा, एक और बचा हुआ है, देख लीजिए, स्त्री का पर्यायवाची शब्द क्या है? गिरा, वनिता, वागीसा या फिर कंचन। तो गिरा जो होता है सरस्वती माता का पर्यायवाची है, और कंचन सोना का है, वागीसा भी सरस्वती माता का है, तो बचा कौन? वनिता। तो वनिता ही जो है आपका फाइनल आंसर था। तो ये था दोस्तों आप सभी के लिए पेपर 1 का आंसर फाइनल दे दिया गया, और lakshansh coaching classes के थ्रू ये सभी प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप सभी को जानकारी शेयर की जा रही है। और Whatsapp Number पर आप अगर वा-, मैसेज करेंगे तो ये पीडीएफ जो है आपको पहले लिंक आएगा, लिंक आने के बाद आप ग्रुप को ज्वाइन करेंगे, उसके बाद पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से, और इसके बाद पेपर 2 का भी हम हिंदी का लेके आने वाले हैं, तो बने रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दूसरों तक शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Lakshansh coaching classes.